Hello class, how are you? Welcome back. 365 days के अगले लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। देखिए, आज हम बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहे हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं हमारे देश के दो ऐसे भगोड़ों के बारे में जिनका नाम है NiravModi एंड MEHulChoksi. बहुत दिनों से ये एकदम कब्र में दफे हुए थे और इनको मीडिया बिल्कुल उछाल नहीं रही थी। अचानक से फिर से MEHulChoksi साहब पकड़ लिए जाते हैं, इनके बारे में हमें डिटेल्स मिल जाती हैं और ये फिर से चीज़ें तरोताज़ा हो जाती हैं। देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, ये एक डायमंड डीलर थे MEHulChoksi साहब। ये आपको डोम-, Dominica कंट्री में मिले हैं, वहाँ के हॉस्पिटल में इनको रखा गया है। तिरसठ साल के हैं और इनको अभी कोविड टेस्ट के बाद इनको वहाँ पर रखा गया है। इसका फ्यूचर क्या होगा ये तो अब Dominica के डोमिनिशियन लोग ही डिसाइड करेंगे, क्योंकि Dominica में पकड़े गए हैं तो अब यही डिसाइड करेंगे इन्हें क्या करना है। अब ये India में आते हैं कि नहीं, वैसे चांसेस 99% हैं कि इन्हें India वापस लाया जाएगा। अगर आप, अ, कॉन्टेस्ट की बात करेंगे तो ये अभी गायब हुए। जब ये गायब हुए एंटीगुआ और बरबुडा से, तो उनके बारे में कहा गया भाई ये मिसिंग है, तो इनको ढूंढा गया, नहीं मिली। इनकी कार जब डिस्कवर हुई, अभी हम आगे इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो जब इनकी कार डिस्कवर हुई तो उसके बाद ये नहीं मिले, तो इंटरपोल ने येलो नोटिस डाली। बेटा येलो नोटिस क्या है ये भी अभी आपको इंटरपोल में मैं पढ़ाऊंगा। ये जनरली उसके लिए होती है जब कोई मिस हो जाता है, कोई मिसिंग होता है तो उसके लिए डाली जाती है ताकि ये कहीं मिल जाए। इसके बाद ये सिटीजनशिप लेके बैठे थे बेटा एंटीगुआ और बारबुडा की, और वहीं पर रह रहे थे। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और India से ये 13,500 करोड़ रुपए का लोन का फ्रॉड करके गए थे। बहुत बड़ा फ्रॉड होता है, बहुत बड़ी रकम है, हम लोग सोच नहीं सकते। क्योंकि देखिए इसमें इंटरपोल की बात है, येलो नोटिस की बात है, तो आइए आज इंटरपोल के बारे में जान लेते हैं। ये इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है, 194 कंट्री इसकी मेंबर है, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। लियोन फ्रांस में इसका हेड ऑफिस है। 1923 में बनाई गई थी बेटा, बहुत पुरानी है और आज भी चल रही है। और आज ये 1956 से उसको इंटरपोल बोलती है, मतलब इंटरनेशनल पुलिस। India ने 1949 में इसको जान, अ, ज्वाइन किया था और आज एक बहुत पुराने मेंबर्स में से एक है। इंटरपोल जो है वर्ल्ड वाइड काम करती है। टेररिज्म हो गया, बॉर्डर इंटीग्रिटी वर्ल्ड वाइड है, प्रोटेक्शन वर्नेबल कम्युनिटीज़ की, साइबर स्पेस, लोगों के बारे में, इलिसिट मार्केट के बारे में, एनवायरनमेंट के बारे में, और जो भाग जाते हैं उनके बारे में भी कहीं ना कहीं। अब देखिए क्या है, इंटरपोल जनरल असेंबली होती है बेटा, जिसमें सारे मेंबर कंट्रीज़ के लोग होते हैं। एनुअल इसकी मीटिंग होती है, 4 दिन लास्ट करती है। हर कंट्री का एक ना एक या दो डेलीगेट यहाँ पर होता है। और टिपिकली जो चीफ होते हैं इनका काम क्या होता है, ये लॉज बनाते हैं एजेंसीज के लिए। इंटरपोल की एग्जीक्यूटिव कमेटी है, है ना, गवर्निंग बॉडी है जो गाइडेंस और डायरेक्शन देती है दोनों को। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल करते हैं। इनके कई सारे नोटिस हैं, red, yellow, blue, black, green, orange, purple, तो ये सारी नोटिसेज हैं। इसमें येलो नोटिस क्या है, जब कोई पर्सन मिसिंग होता है उसकी हेल्प के लिए डाला जाता है, और इसी से भाई साहब फंस गए। देखिए ये कहाँ पर है, एंटीगुआ और बारबुडा एक प्लेस है बेटा, उस जगह पर ही आए हुए हैं। अगर आप कभी ध्यान से देखेंगे <clears throat> तो ये रहा हमारा प्यारा भारत। यहाँ सर एक बंदे यहाँ बैठे जाके और एक बंदे भाग के पहुँच गए यहाँ पर। यहाँ पर पहुँचे तो बेटा एंटीगुआ बारबुडा में क्या है, एंटीगुआ बारबुडा से लोग यूएस जाने की कोशिश करते हैं, क्यूबन कंट्रीज़ में जाते हैं और उसके बाद इलीगली वो यूएस में माइग्रेट कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं NiravModi भी उसी इसी प्लान में होंगे, बट वो टाइम आउट हो गया या टाइम सिचुएशन सही नहीं बैठी, वरना शायद ये भी भाग के यूएस चले जाते। और यूएस पहुंच जाते तो आपको मैं पहले बता दे रहा हूँ कि एक ट्रिटी होती है जिसे बोलते हैं एक्स्ट्राडिशन ट्रिटी। ये एक्स्ट्राडिशन ट्रिटी जो है ये बेटा हम लोगों ने साइन नहीं कर रखी है कुछ कंट्रीज से, जिसमें यूएस भी है, यूके भी है। तो यहाँ के लॉस चलते हैं, जब यहाँ पे कोई भी इंडियन पकड़ा जाता है और इनके पैट्रोनेज में होता है तो उसको वापस लाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। एंटीगुआ और बारबुडा से भी इनको वापस नहीं लाया जा सकता था, बट अभी ये Dominica में है तो वहाँ से इन्हें लाना थोड़ा आसान है। तो इसी पर पूरी स्टोरी बनी है। अब देखिए इस आइलैंड में जब लोग जाते हैं इलीगली यहाँ से फेरी शिप्स एंड बोट से क्यूबा चले जाते हैं, फिर क्यूबन कंट्री से होते हुए यूएस पहुंच जाते हैं और फिर यूएस पहुंच के अपने सारे काम करने लगते हैं और यूएस की फिर सिटीजनशिप ले लेते हैं। तो अमेरिका जाने का एक मूव था जिससे बच गए। अब बात है कि भाई इनको वापस लाया जाए कि नहीं लाया जाए। एंटीगुआ के प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि भैया इनको लाना है तो आप ज़रूर ले जाइए, हमें कोई दिक्कत नहीं, हम देने को तैयार हैं। बट एंटीगुआ से अगर फ़्लाइट ली जाएगी तो 16 से 17 घंटे लगेंगे India आने में, और एक चार्टर प्लेन अगर आप लेते हैं तो वो कई जगह रुकेगा, उसका पैसा अलग देगा। उसको सिर्फ लाने की एक साइड की कॉस्ट बेटा 1.35 से 1.43 सीआर आएगी। और ऐसे देखें जो 37 से 57 घंटे की, 52 से 53 घंटे लगते हैं अगर आप उसे ऑफिशियली ऐसी फ्लाइट से लाते हो जो कमर्शियल है। तो उससे नहीं लाना, इससे लाना है तो टोटल खर्चा हो जाएगा 3 करोड़ के आसपास इन भाई साहब को यहाँ लाने का। केस क्या है, कहाँ से स्टार्ट हुआ, क्या इश्यूज थे। देखिए इन लोगों ने 12,000 करोड़ का फ्रॉड किया जो सामने आया। तो एक पुलिस कंप्लेंट फाइल की गई लेट जनवरी में कि भाई मोदी और MEHulChoksi ने डीफ्रॉडिंग की है बैंक के साथ 281 करोड़ की और बैंक ऑफिशियल के साथ। और इसके बाद सीबीआई आई और सीबीआई ने जब देखा तो धीरे धीरे ये फंड रिवाइज हुआ और रिवाइज होके पहुंच गया 12,600 करोड़ का। इन्होंने कैसे किया बेटा, इन्होंने एक एलयूयू साइन की है ना, एलओयू होती है लेटर ऑफ अंडरटेकिंग, ये लेके बेटा ये लोग गए। और क्या था, ये लोग हीरे के व्यापारी थे, तो हीरे के व्यापारियों को कैश की जगह एक अंडरटेकिंग लेके जाते हैं और फॉरेन में उन्हीं की ब्रांच से उस चीज़ को कैश करा लेते थे। तो एलओयू लेके जाते थे, बट इसके लिए इन्होंने कोई भी कोलेटरल नहीं रखे, कोई भी अंडरटेकिंग नहीं रखी और ये इसको लेते रहे। तो जब भी एक बार देते थे दोबारा लेते थे तो दोबारा उससे बड़ी अमाउंट का इन्हें इशू हो जाता था। तो इसी तरह खेल रहे थे, एम्प्लॉयज़ को घूस देना वो सब करते हुए इस चीज़ को चला रहे थे। एलओयू को अगर आप बेटा ध्यान से समझना चाहते हैं तो एलओयू क्या होता है, देखिए एक जनरल सा लेटर है जो बैंक इशू करता है। अब इसको यहाँ पे आप समझिए, <clears throat> ये एलओयू अंडरटेकिंग है, एक हेड ऑफिस ने साइन किया, ठीक है, एलओयू एप्लीकेंट आया, उसने कहा साहब हमें एलओयू चाहिए, हमें फॉरेन जाना है। इन्होंने कहा ठीक है आप कोलेटरल रखिए, हम आपको लेटर देंगे, आप ये फॉरेन के बैंक में जाके देते हैं तो ये आपको एलओयू के बिहाफ पे आपको पैसे देती है, बेनिफिशियरी जो होता है उसको पेमेंट दे देती है, बेनिफिशियरी को पेमेंट मिल गई, फिर ये पेमेंट वापस बैंक को दे देता है। ऐसे ही फिर एप्लीकेंट वापस एलओयू के बाद फिर से एलओयू की सारी रकम वापस लौटाता है, फिर से री इशू हो जाता है। तो ये एलओयू जब इशू होता है तो इसमें एक सिक्योरिटी रखी जाती है कि अगर आप ये 1000 करोड़ रुपए लेके चले गए, वापस नहीं आए, तो कम से कम इस चीज़ को बेच दिया जाए। पर इस एप्लीकेंट से इन्होंने कोई भी कोलेटरल या कोई भी सिक्योरिटी नहीं रखी थी और 12,600 करोड़ से ऊपर के कोलेटरल के बिना इन्होंने एलओयू साइन करे थे। इसी का मिसयूज़ करते हुए इन लोगों के पास पैसे की बरसात होने लगी और इसका यूज़ करते हुए ये लोग आगे बढ़ते चले गए, आगे बढ़ते चले गए और इतने रिच हो गए कि गीतांजलि और NiravModi ज्वेलर्स पूरे वर्ल्ड में फैलने लगे। जब इसकी जानकारी मिली तो लोगों को लगा भाई ये गलत है, इसको नहीं होना चाहिए था। तो अगर देखें तो पीएनबी से बेटा इन्होंने 12,600 करोड़, इलाहाबाद से 2400 करोड़, यूको बैंक से 2635 करोड़, स्टेट बैंक ऑफ India से 1360 करोड़, एक्सिस बैंक से 200 करोड़ और यूनियन बैंक से 1920 करोड़। तो टोटल इतना बड़ा फ्रॉड इन्होंने किया। इसके बाद इस फ्रॉड के इन्वेस्टिगेशन के लिए है ना इन्वेस्टिगेट किया गया, 110 कंपनीज थी जो लिमिटेड लाइबिलिटीज़ पार्टनरशिप में थी, इन दोनों के बीच में इनको देखा गया। इसके बाद पीएनबी ने एक बेल्जियम बेस्ड ऑडिट फर्म को अपॉइंट किया, उसने देखा, उसने देखा तो भाई इसमें क्या मिसमैच था, क्या इश्यूज थे, उन सबको सामने लाया तो सबको शॉकिंग रिजल्ट मिला। इसके बाद इनको पता चला कि भाई ये तो फ्रॉड बहुत बड़ा हो गया। अब इनके ऊपर बहुत सारे कैश लगे, फ्रेश चार्जेस लगे एंटी ब्लैक मनी लॉ के थ्रू। सीबीआई ने एफआईआर फाइल कर रखी है चौस्की के, आ, चौकसी के खिलाफ और यह पकड़ लिए जाएंगे तो इनको कई जगह ढूंढा गया, नहीं मिले। इसके बाद, अ, जो हमारा ईडी है, ईडी ने भी बहुत बड़ा काम किया, इन्होंने इनकी प्रॉपर्टीज सीज की तुरंत, तो 5,826 करोड़ मिल गया, जिसमें 5,674 करोड़ के डायमंड, गोल्ड ज्वेलरी NiravModi के हाउस और ऑफिस से मिला। ईडी ने इनकी सारी लग्जरी कार्स और इनकी फर्म्स को सीज कर दिया और इसके बाद इन्होंने जो भी था उन सबको सीज किया। तो इसके बाद इनको 7 करोड़ रुपए और मिले जो उनके म्यूचुअल फंड और शेयर थे उनको देखकर। तो टोटल, अ, इनको जो मिला मोदी से और चौकसी से, है ना, तो 7.8 करोड़ मिला मोदी से और चौकसी से 86.72 करोड़। ये सारे एमएफ म्यूचुअल फंड और शेयर्स थे जो इन्होंने इशू करा रखे थे। टोटल 5,826 करोड़ की वसूली ये लोग कर चुके हैं। अब रियल सीन क्या है, चौकसी जो है बेटा क्या हुआ था ये समझिए। चौकसी भाई साहब गए थे खाना खाने, डिनर के लिए गए थे अपनी कार से आइलैंड्स कंडीशन में 23 मई को। उसके बाद ये वापस नहीं आए तो स्टाफ ने इनकी मिसिंग की रिपोर्ट डाली। इन्होंने कहा सर ये गायब हो गए हैं, इनको ढूंढा जाए। तो भाई इनको ढूंढा गया पर नहीं मिले, इनकी कार मिली। जब इनकी कार मिली तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने तुरंत येलो नोटिस डाल दिया और इसके बाद ही कैप्चर किए गए Dominica कंट्री में। Dominica कंट्री में जब गए तो भाई वहाँ पे तो ये इलीगली आए थे, वहाँ पर तो इनके पास कोई सिटीजनशिप या कोई चार्टर था नहीं। तो भाई यहाँ पर जैसे ही पकड़े गए वैसे ही एंटीगुआ और बारबुडा के प्राइम मिनिस्टर जो हैं गैस्टन ब्राउनी, इन्होंने कहा कि भैया Dominica से आप सीधे इसको India को हैंडओवर कर दीजिए, है ना, हमें कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि इनकी सिटीजनशिप ले रखी है, अगर ये अपने पास रखेंगे तो इनके पास प्रॉब्लम आ जाएगी। तो अभी इनके ऊपर लीगल केसेस चलेंगे, इवन गवर्नमेंट के ऊपर डाला जाएगा कि भाई इन्होंने सिटीजनशिप 2017 में ली थी, ठीक है, एंटीगुआ बारबुडा की, और ये ली थी इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम के थ्रू। तो जाहिर सी बात है इनको इस तरह से तो कोई बाहर कर नहीं सकता। अब जाहिर सी बात है अगर ये इनकी कंट्री में वापस आ गए तो India नहीं जा पाएंगे, तो ये कोशिश कर रहे हैं कि Dominica से ही बाहर चले जाएं तो इनके लिए ईजी हो जाएगा। तो देखते हैं फ्यूचर केस क्या बनता है, क्या कंडीशन बनती है, क्या NiravModi भी फ्यूचर में India आएंगे या इंग्लैंड में ही रहेंगे, क्या ये वापस आएंगे, और ये वापस आएंगे तो हमारे देश में क्या इनसे पैसे वसूले जा सकते हैं वापस, क्या ये हमारी इकोनॉमिक कंडीशन को सुधारेंगे, इन सब चीज़ों के बारे में बात होगी। और भी कई बातें निकलेंगी कि भैया बाहर कैसे भागे, इनके बारे में इतना बड़ा केस मिला, उसके बाद भी रिसेंट गवर्नमेंट और प्रीवियस गवर्नमेंट को ये चीज़ें क्यों नहीं पता चली, इतने बड़े-बड़े बैंक जुड़े हुए थे, इनके बारे में क्या होगा। तो आने वाले टाइम पे देखेंगे, जो डिस्कशन होगा इस ग्रुप में उसको ऐड करेंगे। आज के लिए इतना ही, फ्यूचर में हम फिर इसके बारे में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना, thanks a lot, take care, है ना। और आपको लेक्चर ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए। आज के लिए इतना ही, God bless you all, take care. अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो आईडी सामने है। Stay blessed, God bless you all, जय हिंद, वंदे मातरम।